आदनी अद्दक जी, देश को आगे बढ़ाना है, तो भारत को आदू ने किता कि तरफ गए बिला कोई चारा नहीं, और समय की मांग है, कि अब समय नहीं गवा सकते हैं, और इसलिए हमने इंफ्रास्रक्टर की तरफ बहुत बड़ा ध्यान दिया है, और ये भी माने स्विका गुलामी के कालखन के पहले ये देश, आर्किटेक्टर के लिए, इंफ्रास्रक्टर के लिए, दुनिया में उसकी एक कांकत थी पैचान थी, गुलामी के कालखन में सारा नस्टो गया, देश आजाद होने के बाद, वो दिन दुबारा में आयेगा ऐसी आचा थी, लेकिन वो भी समय बीद गया, जो होना चाहिए था, जिस गति से होना चाहिए, जिस केल से होना चाहिए था, वो हम नहीं कर पाए, आज, आज उसमें बहुत बड़ा बडलाव इस दसक में देखा जा रहा है, सडक हो, समुद्री मार्ग हो, व्यापार हो, बोटल वेज हो, हर खेत् आज इंफ्रासरक्टर का काय कल्प देख रहा है, हाइवेज पर, हाइवेज पर रिकॉर्ड निवेश हो रहा है मानने देख जी, दुनिया बन में, आज चौड़ी सडकों की बत्ता होते जे, भारत में चौड़ी सडके, हाइवे, एक्सप्रेस वे, आज देश की नई देख रही है, भारत में वाइस विक सरके, अच्चे हाइवेज एक्सप्रेस दिखें, इस दिशा में हमारा काम है, पहले रेलवे इंफ्रासरक्टर, अंग्रे जोने जो देखर के गए, उसी पर भी हम बैठे रहे, उसी को हमने अच्छा मान लिया, गाड़ी चलती थी, समय था, आधनिय अद्यक जीवों समय था, जिस प्रकार से अंग्रे जो छोड़ करके गए थे, उसी भाव में जीते रहे, और रेलवे की पहचान क्या बन गई थी, रेलवे याने धक्का मुक्ती, रेलवे याने एक्सिरेंट, रेलवे याने लेट लतीफ, यही याने एक् समय था, एक समय था, एक्सिरेंट एक किस्पत बन गई थी, लेकिन अब ट्रेनों में, ट्रेनों के अंदर, बंदे भारत, बंदे भारत की मांग, हर MP चिटी लिखता है, मेरे यहां बंदे भारत चालू करा, आज रेलिवे स्टेशनों का काया कल्प हो रहा है, आज एरपोर्ट का काया कल्प हो रहा है, सतर साल में, सतर साल में सतर एरपोर्ट, नव साल में सतर एरपोर्ट, देश में वोटर वेज भी बन रहा है, आज वोटर वेज पर टांस्पोर्टरेशन हो रहा है, आधनियत तक जी देश आधुनिकता की तरफ बड़े इसके लिए आधुनिक इंफ्राशक्र को बल देते हुए आधनियत तक जी मैंने जीवन में सारवजनिक जीवन में चार पांच दसक मुझे हो गए और मैं हिंदुस्तान के गाउं से गुजरा हुआ इंसान चार-पांच दसक तक उसमें से एक लंबा कालखन परिवराजक के रुपे बिताया है हर स्थर के परिवारों से बैटने उठने का बात करने का आउसर मिला है और इसलिए भारत के हर भूबा को समाज के हर भावना से परिचित हो और मैं इसका अधार पर कह सकता हूँ और बड़े विश्वास से कह सकता हूँ कि भारत का सामान निम्बान भी पोजिटिविटी से भरा हुआ है सकारत्मत्न उसके स्वभाव का उसके समस्कार का हिस्सा है भारतिय समाज नेगेटिविटी को सहन कर लेता है स्विकार नहीं करता है जो लोग सपने लेकर के बैटे है कि कभी यहां बैठते थे फिर कभी मोका मिलेगा ऐसे लोग जरा पताज बार सोचें अपने तौर तरीकों पर जरा पुनर विचार करें लोग तंत्र में आपको भी आत्मचेंतन करने की आवश्यक्ता है आधार आध डिजिटल लेंदेन का सबसे बड़ा महत्वपुन अंग बन गया आपने उसको भी निराधार करके रख दिया था आप उसके भी पीछे पड़ गए थे उसको भी रोगने के लिए कौट कचरी तक को छोड़ा नहीं था जीएश्टी को नजाने क्या क्या कह दिया गया पता नहीं लेकिन आज हिंदुस्तान के अर्थववत्ता को और बास आमान ने मानवी क्यों जीवन सुगम बनाने में जीएश्टी ने एक बहुत बड़ी भूमिकालता विए वो जमाई हेल को कितनी गालिया दी गई किस प्रकार से बड़े-बड़े फॉरम का मिस्यूस किया गया आज एश्या का सबसे बड़ा हेलिकॉप्टर बनाने वाला हब बन चुका है जहां से तेजस हवाई जहां सेकड़ों इक संगया बन रहे हैं डिफेंज इंडुस्ट्री आगे आ रही है आज भारत डिफेंज एक्सपर्ट करने लगा है माने देख जे हिंदुस्तान के हर नौजवान को गर्व होता है निराशा में दूबे हुए लोगों से अपेक्षा नहीं है